क्षमा कीजिए। लोगों को क्षमा करने से बड़ा चैन और बड़ी शांति हमें मिल जाती है। तो क्या है, अगर कोई नाराज़ भी है तो खुद जाकर मना लीजिए, कोई बात नहीं। शायद उस व्यक्ति में प्रेम की कमी है, मेरे पास प्रेम थोड़ा ज़्यादा है, मैं जाके मना लेता हूँ, मैं जाकर ठीक कर देता हूँ चीज़ों को। तो हम कोशिश करके देख लें, उससे हमारा मन भी शांत, दूसरे का मन भी शांत हो जाता है और हम भी एकदम लाइट होते हैं। तो अपने आप को बिल्कुल ठीक कीजिए। गीता में जो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं उन सब वाक्यों को अगर हम मान लें तो ज़िंदगी में कितना बदलाव आ सकता है। लोग अब डिप्रेशन के टैबलेट्स लेते हैं, डिप्रेशन के बारे में बातें होती हैं, कितनी कॉमन ये चीज़ें हो गई हैं। कभी सुनी थी ये सब बातें? किसी किसी कभी किसी को डिप्रेशन होता था, अब तो इतना कॉमन है। छोटे-छोटे बच्चे भी कहते हैं एग्ज़ाम देने से पहले बहुत टेंशन हो रही है, बहुत तनाव हो रहा है। चार साल का, पाँच साल का बच्चा भी अब ये कहने लगा है। तो इसलिए अब ज़रूरी है कि वापस अपनी संस्कृति से जुड़ा जाए, वापस गुरु संस्कृति से जुड़ा जाए, वापस हम जो है परिवारों को जोड़ें। अलग-अलग सब बैठे हुए हैं तो क्यों नहीं लोनलीनेस होगी, क्यों नहीं अकेलापन होगा, क्यों नहीं निराशा होगी। वापस जुड़ने की इस समय ज़रूरत है। और श्री कृष्ण जो बताते हैं कि अपने मन को प्रसन्न रखना, जो बार-बार भगवान कहते हैं गीता के चैप्टर 17 के अंदर कि मन प्रसन्न रखें, मनः प्रसादः सौम्यत्वम। तो मन की प्रसन्नता बहुत ज़रूरी है। तो मन को एकदम प्रसन्न रखिए, तृप्त रखिए। आप फूलों को देखते हैं ना, कितने सुंदर लगते हैं, कितने आकर्षक लगते हैं। अब बड़े सुंदर उनके रंग हैं, परंतु उससे भी अच्छे रंग तो हम बना सकते हैं, पर फूलों में ऐसा क्या आकर्षण है, क्यों इतने अट्रैक्टिव लगते हैं? इसलिए लगते हैं क्योंकि वो तृप्त रहते हैं, प्रसन्न रहते हैं, वो आज में जीते हैं, वो कल की चिंता में आज को नष्ट नहीं करते। पता नहीं क्या होगा मेरा बुढ़ापे में, ये नहीं सोचते वो। वो खुश रहते हैं, तृप्त रहते हैं, अपनी सुगंध को, अपनी ताजगी को फैलाते जाते हैं। तो ऐसा ही हम सुंदर सा पुष्प बने, इसका हमें प्रयास करना है। और अपना रूल बनाइए, जैसे हमारी टेन फिंगर्स हैं तो दस बार दिन में स्माइल करना है, दस बार खुश होना है। अपने आप को आईने में देखकर मुस्कुरा लिया कीजिए, एक बार खुश हो जाया करिए कि नहीं मुझे प्रसन्न रहना है। प्रसन्न रहना आपका अधिकार है। तो भगवान कहते हैं मौन, एक चीज़ तो बताई मन की प्रसन्नता। अब डिप्रेशन की टैबलेट खाएंगे या भगवान की बात मानेंगे? भगवान ने पांच सूत्र दिए, मन को प्रसन्न रखो, दूसरी बात मौन का अभ्यास करो। यानी बहुत सारी चीज़ें मन के मुताबिक नहीं होगी, मन बहुत बोलेगा मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरे साथ वैसा हुआ, तो मन को चुप कराइए, उसको शट अप करिए, एकदम रोक दीजिए। जब गुस्सा आता है हम बोलते हैं ना दूसरे को शट अप, तो अपने मन को भी गुस्सा कीजिए कि उसको चुप करा दीजिए। अब मन ज़रा चुप होगा तो आपके अंदर शक्ति आएगी। तो देखिए, जैसे गंगा तेज़ी से चलती जाती है, गंगा का प्रवाह चलता जाता है, तो ऐसे ही मैं भी अपना रास्ता बना लूँगा। क्यों मैं इतना दुखी हो रहा हूँ, क्यों मैं इतना शांत हो रहा हूँ? तो किसी पौधे को उठाकर आप बाहर फेंक दें तो वो अपने आप अपनी जड़ें पकड़ लेगा, अगर उसके अंदर ताकत होगी तो। और अगर अंदर ताकत नहीं होगी तो वह कभी जड़ें नहीं जमा पाएगा। आपके अंदर, आपके प्राणों में ताकत होगी तो दुनिया की विषम परिस्थितियाँ, आंधियाँ, तूफान भी आपको हिला नहीं पाएंगी, बल्कि आपकी जड़ें और मजबूत हो जाएंगी और आप ज़्यादा सशक्त होकर आ पाएंगे। तो किसी की परवाह मत कीजिए, अपने आप में विश्वास रखिए और साथ ही साथ में सौम्यत्व भाव, प्रेम और करुणा का भाव सबके लिए अच्छा सोचिए। एक साधिका सब जगह फूलों के बीज गिराती थी, तो किसी ने पूछा कि फूलों के पौधे क्यों लगाती हो हर जगह? तो उसने कहा, कांटे तो लोग बहुत बिछाते हैं, मैं तो इस संसार को स्वर्ग बनाकर जाऊंगी, सबकी राहों में फूल ही फूल बिछा के जाऊंगी, धर्म की राह पे चलूंगी, कोई दुख दे या सुख, मुझे तो हमेशा अच्छा ही रहना है। तो अपने अंदर एक सौम्यत्व भाव लाइए। चौथी चीज़, आत्मसंयम, सेल्फ कंट्रोल सीखिए। गुस्सा आ जाए तो 24 घंटे के लिए डिसीजन टाल दीजिए, कोई बात नहीं, कल सोचेंगे इस बारे में, भूल जाइए। और साथ ही साथ भाव संशुद्धि, यानी अपनी भावनाओं को शुद्ध करना, प्यारी भावना, सबका भगवान भला करो, सबका भला हो, सबका कल्याण हो। रामकृष्ण परमहंस जी ने अपने भक्त से पूछा कि परमात्मा के आनंद की नदी अगर सामने बह रही हो तो तुम क्या करोगे? तो भक्त ने कहा कि मैं तट पे खड़ा होकर अंजलि बनाऊंगा और थोड़ी सी जल का पान कर लूँगा, उससे शायद तृप्ति मिल जाए। तो रामकृष्ण बोले कि तू तो बुद्धू है, तू तो पागल है, मैं अगर तेरी जगह होता तो मैं तो उस आनंद की नदी में छलांग ही लगा देता, तट पर क्यों खड़ा रहता? वो तो आनंद का सागर है वो परमात्मा, और तू बूंद चाहता है, बूंद की कोई ज़रूरत नहीं, तू तो बस छलांग लगा और फिर देख कितना आनंद तुझे मिलेगा, कितना प्रेम मिलेगा, कितनी संतुष्टि मिलेगी। उस प्रेम को हमें प्राप्त करना है। भगवान कहते हैं गीता में, परमात्मा का जो स्पर्श होता है वो सुख देता है, शांति देता है, प्रेम देता है। परंतु हम किसका स्पर्श प्राप्त कर रहे हैं? हम तो संसार का सुख चाहते हैं, संसार का स्पर्श चाहते हैं और इसी कारण हम दुखी रहते हैं।
जब तक मन परमात्मा से नहीं जुड़ेगा, उसका स्पर्श नहीं मिलेगा, तब तक सुख शांति तो नहीं आ सकती। आपको लोग भरमा सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें बता सकते हैं, कह सकते हैं कि आप वहाँ खाना खाने चले जाओ, वहाँ शांति मिलेगी, बड़ा मज़ा आएगा आपको, वहाँ घूमने चले जाओ, इस वेकेशन पे चले जाओ। लेकिन कहीं भी आप ढूंढ लो, सुख और शांति परमात्मा से ही मिलती है, उसके स्पर्श से मिलती है। हमारे देश में परमात्मा को सच्चिदानंद कहा गया है। सच्चिदानंद यानी सत, चित और आनंद। तो धर्म की खोज जो है वो आनंद की खोज है। तो हम सब आत्माएँ हैं सत और चित, और हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए आनंद, हमें चाहिए सुख और शांति। तो परमात्मा से जैसे ही जुड़ते हैं तो क्या मिलता है? हमें सुख मिलता है, परम सुख, जिसे भगवान श्री कृष्ण बोल रहे हैं कि परम सुख की प्राप्ति हो जाती है, आनंद की प्राप्ति होती है जैसे ही आप जुड़ते हैं। अगर हम गीता के चैप्टर 17 में देखते हैं, श्लोक 23 में, तो उसमें ओम तत्सत के बारे में बताया गया है। ओम यानी कि अजन्मा अविनाशी परमेश्वर, तत् परब्रह्म का सूचक होता है। तो उपनिषदों में तत्वमसि कहा गया। तो तत् यानी कि उस परम सत्य के लिए हम एक शब्द बोलते हैं, उसे इंगित करते हैं। तो परमात्मा जो है, जो उत्पत्ति, स्थिति और लय का कारण है, उसे तत् रूप में बताया गया है। और सत यानी कि जो परम सत्य है, परम सत्य है। तो उस परम सत्य को, उस ओम तत्सत को हमें बार-बार स्मरण करना है। जब हम उसका स्मरण करते हैं तो वही जो परमात्मा है वो हमारे अंदर दिव्यता लेकर आता है। उससे तादात्म्य करना है, उससे कांटेक्ट करना है। अब क्या होता है परमात्मा के स्पर्श से, कांटेक्ट से, तादात्म्य से हमारे कर्मों में विशेषता आने लग जाती है। देखिए, कर्म का फल तो मिलता है, हम तो सब जानते हैं, लेकिन आप जो कर्म कर रहे हैं उस कर्म में आपका उद्देश्य क्या है, आपकी इंटेंशन क्या है, ये भी बहुत ज़्यादा मूल्य रखती है, ये इम्पोर्टेंट है। अगर आप दान कर रहे हैं और बड़ी भावना से दान कर रहे हैं, ये सोचकर कि इस व्यक्ति का भला हो जाएगा, मैं तो दान करूँगा, तो वो जो कर्म है वो दिव्य हो गया। लेकिन अगर आप दान ये देखकर करते हैं कि चार लोग मुझे देख रहे हैं, लोग क्या कहेंगे, या आप अपनी प्रसिद्धि या सम्मान के लिए दान करते हैं, तो वह अहंकार की सेवा हो गई, यानी उस दान का कोई फल ज़्यादा आपको मिलता नहीं है। तो जो हमारा उद्देश्य होता है उसके हिसाब से हमें फल मिलता है। तो परमात्मा से जब हम जुड़ने लगते हैं तो हमारे जो कर्म होते हैं, उनके जो उद्देश्य होते हैं, फिर वो दिव्य बनने लगते हैं, क्योंकि वो परमात्मा की सेवा में होने लगते हैं, परमात्मा की तरफ हमें लेके जाते हैं। और ऐसा व्यक्ति जो भगवान के साथ एक रहता है तो वह कैसा होता है? ब्रह्मभूत हो जाता है। तो भगवान क्या कहते हैं? ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न कांक्षति।
चैप्टर 18 श्लोक 14 में 54 के अंदर भगवान ये बात बताते हैं। यानी वो जो ब्रह्मभूत हो गया है, वो प्रसन्न आत्मा जो है, वो ना तो कोई इच्छा करता है, ना ही वह फिर शोक करता है। वो फिर अपने आप में इतना प्रसन्न है कि सुख शांति की तरंगें उसके अंदर से बाहर निकलने लगती हैं और फिर दूसरे लोगों को छूने लग जाती हैं। जैसे आप किसी गर्मी में जा रहे हों, बहुत गर्मी लग रही है, धूप निकली हुई है, तो उस समय क्या मन करता है, कोई पानी पिला दे, किसी वृक्ष की हम छाया में बैठ जाएं, तो उस छाया में एक आनंद की प्राप्ति होती है। तो ऐसे ही जब व्यक्ति संसार की परेशानियों से, संसार की गर्मी से जब निराश होने लग जाता है, तब उस समय ऐसा ही कोई प्रसन्नचित्त आत्मा, ऐसी ही कोई पुण्यात्मा, कोई गुरु, कोई सदगुरु मिल जाता है, तो ज़िंदगी में सुख, चैन, शांति, शीतलता अपने आप ही आ जाती है। तो उसके लिए अपने गुरु से जुड़ना आवश्यक हो जाता है। तो गुरु की छाया क्या करती है, हमारी ज़िंदगी से बहुत सारी परेशानियों को अपने आप ही दूर कर देती है।